प्यारे दोस्तों, ULTIMATE GYAN में आपका हार्दिक स्वागत है। जय माता दी। दोस्तों, बहुत से लोगों के इस प्रकार के प्रश्न आते हैं कि हमारे घर में जब हम पूजा स्थान में अपनी पूजा करते हैं तो उससे अभिष्ट फल प्राप्त नहीं होता। तो दोस्तों, आज हम बताएंगे आपको कि इसकी स्थापना आप किस प्रकार करें जिससे आपको अभिष्ट फल प्राप्त होना प्रारंभ हो जाए। दोस्तों, सर्वप्रथम तो आप अपना पूजा स्थान पूर्व की तरफ बनाएं, यानी आपके देवताओं का मुख पश्चिम की ओर हो, और आप जब पूजा करें तो पूर्व की ओर मुख करके पूजा करें। अब हम बताएंगे आपको कि उस पूजा स्थान में आपने किस प्रकार की स्थापना करनी है जिससे आपको पूरा फल प्राप्त हो सके। दोस्तों, आप जहां पर अपनी मूर्तियां लगाते हैं उन मूर्तियों के आगे आपने भगवान श्री गणेश जी की स्थापना करनी है। सर्वप्रथम इस बात का ध्यान रखना है। आपके देवस्थान में चाहे कितने ही देवों की मूर्तियां हो, यदि भगवान उनमें भी चाहे गणेश जी की भी मूर्तियां हो, लेकिन आपने अगर भगवान श्री गणेश की अलग से स्थापना ना की तो उसका पूरा फल प्राप्त नहीं होता। और यदि आपके पास केवल भगवान श्री गणेश की स्थापना है और एक भी मूर्तियां नहीं हैं तो भी उस स्थापना में सारे देव एकत्रित हो जाते हैं। तो दोस्तों, किस प्रकार करोगे यह स्थापना, अब हम बताते हैं आपको। एक नया पात्र कटोरी नुमा लेना है, काशी का, कांस्य पात्र बोलते हैं, थोड़ा खुला हो चाहे कटोरी टाइप में हो। आप उसे उन मूर्तियों के सामने रखें और उसमें चावल डाल दें। अब एक सुपारी ले लें और उस सुपारी पर लाल धागा यानी मोली इस प्रकार से लपेटते जाएं, इस प्रकार से लपेटते जाएं कि सुपारी दिखना बंद हो जाए। बस पूरा लपेटने के बाद आपने उस धागे को उसी में छोड़ देना है।
अब उसके ऊपर कुमकुम से तिलक लगाकर आपने उस कटोरी नुमा पात्र में जो चावल रखे हैं उसमें स्थापित कर देना है। दोस्तों, यह है भगवान श्री गणेश जी की स्थापना। बस यह काम करने के बाद आपने एक काम और करना है कि आपने अपने मंदिर के ईशान कोण में जो देव स्थान है पूर्व की तरफ, तो उसके ईशान कोण में एक छोटे कलश का की स्थापना करनी है। कलश चाहे मिट्टी का हो चाहे किसी धातु का हो, कोई फर्क नहीं पड़ता। और उस कलश में जल भरना है और उसके ऊपर नारियल के ऊपर एक लाल कपड़ा लपेट लेना और उस नारियल की स्थापना कर देना। बस दोस्तों, इतना काम करने के बाद आप जिस प्रकार भी पूजा करें, वैसे तो हम आपको पूजा के बारे में धीरे-धीरे करके सारी बातें बताएंगे, लेकिन यह दोनों स्थापना करने के बाद ही आपको पूर्ण फल प्राप्त होना शुरू हो जाएगा। दोस्तों, अब जो जल उसमें डाला है पात्र में, उसको सुबह आपने खाली कर देना है। अपना जो पीने का पानी है, पीने के पत्र हैं, उसमें उसको डाल लेना है और उसमें ताजा जल रोज भर देना है। दोस्तों, नारियल आपने जो रखा है उसे सवा महीने के बाद किसी भी देव स्थान पर चढ़ा दें दक्षिणा के साथ। इस प्रकार करते रहें और देव स्थान पर पर्दा लगा दें। शाम को अपना पर्दा ढक दें और सुबह उसे खोल लें। बस दोस्तों, इतना करने के बाद ढेर सारी देव कृपा आपके पास आने लगेंगी। तो कैसा लगता है दोस्तों आपको अपना यह प्रोग्राम? यदि आपको पसंद आता है तो आप इसे सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो फिर मिलेंगे दोस्तों अगले अंक के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।